Hello everyone, as you all know, this is Niharika Tiwari. So guys, we are back with another video related to a series of business economics, and in this part we are going to cover next topic. So उससे पहले वाले पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके उसे जरूर चेकआउट करेंगे। आज हम नेक्स्ट टॉपिक को लेकर डिस्कशन करेंगे। इंस्टाग्राम टेलीग्राम में मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। So without any further delay let's start this video. तो नाउ गाइस, आज जो हम टॉपिक को लेकर डिस्कशन करेंगे वो है आपका law of demand, क्योंकि इसके बाद जो टॉपिक स्टार्ट होने वाले हैं वो डिमांड से ही रिलेटेड स्टार्ट होने वाले हैं। तो आज एक बहुत ही शॉर्ट में डिस्कशन करेंगे कि law of demand आपका होता क्या है। ठीक है, हम लोगों ने इससे पहले डिमांड को समझा था कि डिमांड क्या होती है। डिमांड में हमने समझा था कि डिमांड क्या है, जो भी आप quantity of good and services को लेना चाहते हैं, आप विलिंग हैं, इवन आपके पास कैपेबल भी है, आप एबल भी हैं कि आप उसको उस गिवन प्राइस पे और गिवन मार्केट में आप ले पाए उस टाइम पे, वो होती है आपकी डिमांड, जो हमने एक ब्रीफ में समझा था। ठीक है, नेक्स्ट है आपका law of demand क्या है। लॉ क्या है डिमांड का, डिमांड का लॉ किस चीज पे बेस्ड है। एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है इकोनॉमिक्स में जो डिस्क्राइब करता है कि इनवर्स रिलेशनशिप होता है price of good and services पे और quantity demanded by the consumer, assuming all other factor remain constant. आपको भी पढ़ने पढ़ा था कि जो डिमांड है उसको बहुत सारे फैक्टर्स हैं क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। लाइक ये डिमांड है वो बढ़ रही है या घटेगी, वो डिपेंड करता है उसके प्राइस पे। मान लो प्राइस बढ़ गया तो आपको भी पता है नेचर क्या है कस्टमर का, प्राइस बढ़ जाता है तो फिर वो डिमांड कम कर देता है। जैसे कि अभी टमाटर के प्राइस बढ़े तो लोगों ने डिमांड क्या कर दी, कम कर दी, तो ये फिर प्राइस घट गया तो लोगों ने और डिमांड शुरू कर दी, फिर ठीक है। फिर इसी तरीके से बहुत सारी चीजें होती है कि कस्टमर की इनकम बढ़ गई तो डिमांड ज्यादा हो गई, कम हो गई तो डिमांड कम हो गई, टेस्ट बदल गया तो हो गया। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो आपके डिमांड को असर करते हैं, उस पर इफेक्ट डालते हैं। लेकिन law of demand ये कहता है कि हम बाकी सारे फैक्टर्स को क्या करेंगे, कांस्टेंट रख देंगे, ये मानेंगे कि डिमांड पे उनका कोई फर्क नहीं पड़ रहा है एक्सेप्ट प्राइस। मतलब कि प्राइस और डिमांड के बीच में क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है। ये लॉ कहता है कि अगर प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होती है और डिमांड मतलब प्राइस बढ़ता है तो डिमांड कम होती है और प्राइस घटता है तो डिमांड ज्यादा होती है। मतलब कि इनवर्स रिलेशनशिप है price of good and services और quantity demand by the consumer. ठीक है, तो as the price of the good and services decreases, जैसे प्राइस क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, quantity demand good and services की क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। कन्वर्सली मतलब कि अपोजिट भी यही कहा जा सकता है कि price of good and services का बढ़ रहा है तो क्वांटिटी डिमांड डिक्रीज हो रही है। मतलब कि आपने देखा कि अगर डिमांड जो है, ये प्राइस लेते हैं, प्राइस को बेस बना के प्राइस बढ़ रहा है तो डिमांड आपकी घट रही है और प्राइस घट रहा है तो डिमांड आपकी बढ़ रही है, जो कि आप समझ गए हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा टेबल से भी समझ लेंगे और ये आपके कर्व के थ्रू भी कि क्या ये लॉ कहता है। तो ये तो क्लियर है लॉ क्या कहता है। लॉ कह रहा है कि जितने भी फैक्टर है आपको उनको कांस्टेंट रखना है, और ये लॉ ये कहता है कि बाकी सारे फैक्टर्स को कांस्टेंट रखने के बाद जो डिमांड है और जो प्राइस है, एक फैक्टर सबसे बड़ा वाला जो डिमांड पे असर डालता है, वो दोनों लोग में क्या है, इनवर्स रिलेशनशिप है। एक बढ़ता है तो दूसरा घटता है, एक घटता है तो दूसरा बढ़ता है।
अब हम डिमांड स्केड्यूल के थ्रू समझेंगे कि क्या है ये इनवर्स रिलेशन। देखिए ये प्राइस है, एक्स क्या है, पी एक्स मतलब price of commodity X, D X क्या है, demand of commodity X. तो प्राइस क्या है, देखिए आप पहले प्राइस फाइव था तो डिमांड कितनी थी सौ, प्राइस कम हो गया, प्राइस देखो चार हो गया, डिमांड कितनी हो गई दो सौ, प्राइस और कम हो गया, डिमांड हो गई तीन सौ, प्राइस दो हो गया, डिमांड हो गई चार सौ, प्राइस एक रुपए हो गया, डिमांड बहुत बढ़ गई मतलब पाँच सौ। आपने क्या देखा, प्राइस जो है वो कम होता जा रहा है, प्राइस जो है वो पाँच से चार से तीन से दो से एक से क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और डिमांड वहीं आप देख रहे हैं कि वो क्या हो रही है, आपकी बढ़ती जा रही है कंटिन्यूअसली। ठीक है, तो जहां आपने देखा कि प्राइस मेरा कम हो रहा है, वहीं आपकी डिमांड क्या हो रही है, पहले के मुकाबले अब बढ़ गई है। पहले सौ थी, अब कितनी है, पाँच सौ। इसको कर्व में भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। आपने क्या करना है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ले लेना है। जहां पे आपने देखिए एक्स एक्सिस पे आपने डिमांड को वो कर लिया कोट, यहाँ पे प्राइस को कर लिया वाई एक्सिस पे। अब आपने देखिए नॉर्मल ले लिया कि zero one two three four five जो आपकी डिमांड है, प्राइस जीरो हंड्रेड थ्री हंड्रेड। तो आप देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर प्राइस पा, पाँच रुपये है, ठीक है, तो डिमांड आपकी कितनी थी, सिर्फ सौ रुपये थी। तो आपने इसको प्लॉट कर लिया ग्राफ में, इस पॉइंट को जोड़ लिया आपने, ठीक है, तो आपको इतना तो आपको ग्राफ क्लियर ही है। फिर देख रहे हैं आप प्राइस चार हुआ तो डिमांड क्या हो गई दो सौ। फिर देख रहे हैं आप प्राइस तीन हुआ, डिमांड और कम मतलब और ज़्यादा हो गई तीन सौ। प्राइस दो रुपये हुआ, डिमांड देखिए और बढ़ गई चार सौ, और प्राइस एक रुपये हुआ तो डिमांड बहुत ज़्यादा आपको बढ़ी हुई दिख रही है यहाँ से, जो कि है आपकी पाँच सौ। तो ये आप देख पा रहे हो कि कितना असर आता है आपकी एक डिमांड पे और प्राइस के बढ़ने और घटने से। ठीक है, जब पाँच था तो बस आपको इतना ही देखने को मिला जो कि आपको देखने को मिला, और जहाँ पे आपका प्राइस बढ़ गया वहाँ पे आप देख सकते हो कितना ज़्यादा आपको डिक्रीज इंक्रीज दिख रहा है डिमांड। ठीक है, तो ये हमने डिस्कस किया, और जो भी आपका ग्राफ प्लॉट करने के बाद जो भी ये कर्व बना है वो कैसा बना है, फ्लैटन बना है, एकदम स्लोप कर्व है आपका। ठीक है, ये आपने समझा यहाँ पे कि ये लॉ के अकॉर्डिंग आपका डिमांड ऑफ प्राइस और डिमांड में क्या रिलेशनशिप है, that is your law of demand. ठीक है, तो ये हमने डिस्कस कर लिया। जैसे जैसे आपने भी इस पूरे के थ्रू देख लिया, एग्जाम्पल के थ्रू कि जैसे जैसे प्राइस कम हो रहा है वैसे वैसे आपकी डिमांड बढ़ गई, और ये कर्व के थ्रू भी आप ड्रॉ कर सकते हैं जो कि आपका स्लोपिंग डाउनवर्ड है। ठीक है, तो ये हमने डिस्कशन कर लिया आपका law of demand. I hope कि आपको समझ में आया है। स्टिल कोई भी डाउट रह गया है तो उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.